नमस्कार दोस्तों, GS Fast NEWS channel में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर निकल के आ रही है कि राजस्थान मौसम विभाग ने बहुत ही भयंकर स्थिति बताई जा रही है मौसम विभाग की, क्योंकि पूरे राजस्थान में ही ऑरेंज अलर्ट जारी कर रखा है, यानी भयंकर बारिश की संभावना जताई जा रही है। और बता देते हैं कि कुछ जिलों में भयंकर बारिश और ओलावृष्टि की संभावना जताई जा रही है, जो सुबह से ही बहुत ही भयंकर बादल छाए रहेंगे और ओलावृष्टि और तेज़ तूफान की संभावना जताई जा रही है। अगर दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को दबाइए, जिससे हम कोई भी वीडियो डालें तो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार जो मौसम है जो किस प्रकार रहेगा और किस प्रकार रहने वाला है और स्थिति है जो किस प्रकार बताई जा रही है, जानेंगे पूरी खबर इस चैनल के माध्यम से। दोस्तों बात करें इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे दोस्तों जिले बाय जिले के मौसम है जो किस प्रकार रहने वाला है और किन किन जिलों में बारिश होगी और मौसम का हाल है जो किस प्रकार रहने वाला है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि 22 March 2021 की, तो 22 March को जो स्थिति है जो बहुत ही भयंकर स्थिति बनी हुई है। दोस्तों बता देते हैं कि 22 March को पूरे राजस्थान में ही जो मौसम है जो बहुत ही खतरनाक स्थिति में बना हुआ है, क्योंकि दोस्तों बता देते हैं कि पूरे राजस्थान में ही ऑरेंज अलर्ट जारी कर रखा है, यानी बहुत ही भयंकर बारिश की संभावना जताई जा रही है। अगर बात कर लेते हैं कि पश्चिमी राजस्थान की, तो पश्चिम राजस्थान में हल्की बूंदाबांद और तेज़ बारिश की संभावना जताई जा रही है और सभी जिलों में मौसम है जो ज़्यादातर जिलों में छाया रहेगा और कुछ जिलों में नहीं छा सकता है। लेकिन दोस्तों बारिश है वो बहुत ही भयंकर बारिश की स्थिति बनी हुई है। दोस्तों अगर बात करें पूरी राजस्थान में, तो पूरी राजस्थान में सभी जिलों में बहुत ही भयंकर बारिश की संभावना जताई जा रही है। और बता देते हैं सुबह से ही जिलों में मौसम में जो छाए रहेंगे और ओले आवृष्टि और भयंकर तूफान की संभावना जताई जा रही है मौसम विभाग के अनुसार। अगर दोस्तों और बता देते हैं कि 22 March को जो स्थिति है जो बहुत ही भयंकर और ओले आवृष्टि की संभावना बहुत ही भयंकर बनी हुई है। दोस्तों दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे मौसम का हाल और जानेंगे दोस्तों 23 March को जो स्थिति है जो किस प्रकार रहने वाली है। तो दोस्तों बता देते हैं कि 30 March को बहुत ही भयंकर स्थिति बनी हुई है, क्योंकि राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार रेड अलर्ट जारी कर रखा है, यानी बहुत ही भयंकर बारिश की स्थिति बनी हुई है दोस्तों 23 March को, क्योंकि पूरे राजस्थान में ही बहुत ही भयंकर स्थिति बनी हुई है दोस्तों। यानी 22 March को जो स्थिति बनी हुई है वही स्थिति 23 March को बनी है, यानी दोनों दिन ही बहुत ही भयंकर बारिश की संभावना जताई जा रही है मौसम विभाग के अनुसार। ये इन दोनों दिन में बहुत ही भयंकर और ओले आवृष्टि भयंकर स्थिति बनी हुई है दोस्तों राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार। अगर बात कर लेते हैं पूरी राजस्थान की, तो पूरी राजस्थान और पश्चिमी राजस्थान में स्थिति है जो बराबर स्थिति बनी हुई है, लेकिन पूरी राजस्थान में कुछ जिलों में बहुत ही भयंकर बारिश और ओले आवृष्टि की संभावना जताई जा रही है। सुबह से ही मौसम में जो छाए रहेंगे और तेज तूफान की संभावना भी जताई जा रही है मौसम विभाग के अनुसार। ये।